वहीं पुलिस उपाधीक्षक नवनीत नायक यौन उत्पीड़न के मामले में निलंबित कर दिए गए हैं। आपको बता दें कि जिले में तैनाती के दौरान शहर के एक होटल में मध्य प्रदेश की महिला से अक्सर मिलने आते थे और शादी से इनकार करने पर महिला ने उन पर यौन उत्पीड़न का आरोप लगाया है और इसकी शिकायत शासन से की है, जिसके चलते जिले में तैनात पूर्व एसपी ने इसकी रिपोर्ट भेजी गई है। इसके साथ ही जिसके बाद शासन ने सीओ नवनीत नायक को फिलहाल निलंबित कर दिया है। दरअसल जिले के पट्टी सर्किल में जुलाई 2019 में कार्यभार ग्रहण करने वाले पुलिस उपाधीक्षक नवनीत नायक करीब साढ़े आठ महीने तक तैनात रहे और अपने कार्यकाल के दौरान वो चर्चाओं में बने रहे। सूत्रों के अनुसार मध्य प्रदेश में रहने वाली एक महिला से सीओ नवनीत नायक की दोस्ती हुई थी और जनपद में तैनाती के दौरान अक्सर महिला शहर के एक होटल में आकर रुकती थी। वहां सीओ भी जाते थे और शादी की बात को लेकर दोनों के बीच अनबन हो गई। तत्कालीन पुलिस अधीक्षक अभिषेक सिंह से भी महिला ने सीओ द्वारा साझा झांसा यौन उत्पीड़न का शिकायत की है, मगर अब तक कोई भी कार्रवाई नहीं की गई है। वहीं भोपाल मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने शिक्षिका, प्राचार्य, अधीक्षिका और पद नाम जो महिलाओं के लिए विशेष तौर पर उपयोग किए जाते हैं खत्म करने के निर्देश दिए हैं। उनका कहना है कि अधिकारियों, कर्मचारियों के पद नाम के लिए उपयोग की जाने वाली शब्दावली की में भी समानता का भाव आवश्यक है। शिक्षिका, प्राचार्य के स्थान पर महिला पुरुषों के लिए सम्मान शब्दावली जैसे शिक्षक, प्राचार्य आदि पदनाम का उपयोग किया जाए। इसके साथ ही मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कहा कि शैक्षणिक पाठ्यक्रमों में महिलाओं को कामतर कमतर बताने वाले अंशों को तत्काल रूप से हटाया जाए। पाठ्यक्रमों का ऑडिट कर उन्हें जेंडर न्यूट्रल बनाने का काम प्राथमिकता से पूरा किया जाए। इसके साथ ही मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने आत्मनिर्भर मध्य प्रदेश के अंतर्गत महिला सशक्तिकरण और बाल कल्याण पर गठित अंतर विभागीय समूह की बैठक को संबोधित कर रहे थे और बैठक में गृह, जेल और संसदीय कार्य मंत्री डॉक्टर नरोत्तम मिश्रा, पर्यटन संस्कृति और अध्यात्म मंत्री उषा ठाकुर, इसके साथ ही मुख्य सचिव इकबाल सिंह बैंस और प्रमुख सचिव महिला बाल विकास अशोक शाह भी उपस्थित थे।
मध्य प्रदेश के लिए एक बड़ी खुशखबरी सामने आई है, जिसके चलते जल जीवन मिशन में अब तक इकतालीस लाख एक हजार एक सौ इक्यासी घरेलू नल कनेक्शन दिए जा चुके हैं। अभी तक स्कूल और आंगनबाड़ियों में छब्बीस हजार से ज्यादा अधिक नल कनेक्शन दिए जा चुके हैं। इसके अलावा प्रदेश में आईएमआईएस पोर्टल पर दर्ज करीब पचानवे हजार शालाओं और छियासठ हजार से अधिक आंगनबाड़ियों में भी स्वच्छ पेयजल उपलब्ध करवाने के लिए नल कनेक्शन दिए जाने का कार्य लगातार प्रगति पर है। दरअसल समूची ग्रामीण आबादी के लिए एक करोड़ तीन लाख नल कनेक्शन दिए जाने का लक्ष्य रखा गया है। आपको जानकारी दे दें कि एमपी की करीब सवा पांच करोड़ ग्रामीण आबादी को नल कनेक्शन के जरिए गुणवत्तापूर्ण और पर्याप्त मात्रा में जल उपलब्ध करवाने के लिए मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान के निर्देशों के अनुरूप जल जीवन मिशन और के अंतर्गत त्वरित कार्रवाई की जा रही है। इसके साथ ही मध्य प्रदेश के दो हजार नौ सौ पचासी ग्रामों की शत प्रतिशत आबादी को नल कनेक्शन से पानी उपलब्ध करवाने की व्यवस्था की जा चुकी है। आपको बता दें कि बीते दिन मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने ऐलान किया था कि साल 2023 तक एमपी के हर घर में नल के द्वारा जल दिया जाएगा। इसके साथ ही इसके तहत जल जीवन मिशन के अंतर्गत प्रदेश के आठ जिलों के 4404 गांवों के लिए क्रियान्वित इन 10 समूहों को जल प्रदाय योजनाओं में नौ लाख चौंतीस हजार तीन सौ निन्यानवे जल कनेक्शन लगाए जाएंगे। जल प्रदाय योजनाओं के दायरे में आने वाले सभी 4404 ग्राम शत प्रतिशत नल कनेक्शन युक्त हो सकेंगे।